दोस्तों, क्या आप ऐसे जीव के बारे में जानते हो
जिसका दिल एक मिनट में।
एक हजार बार धड़कता है? और क्या आप ऐसी तितली के बारे में जानते हो जो एक बार में छह बिल्ली को मार सकती है? और क्या आप ऐसे जीव के बारे में जानते हो जिसके सिर्फ पैरों में पसीना आता है? अगर आप इन जीवों के बारे में नहीं जानते हो तो हमारे इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना। इसी के साथ वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे नजर वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। चमगादड़ की टांग की हड्डियां इतनी पतली होती हैं कि चमगादड़ की बारह हजार प्रजातियों में से केवल दो की प्रजातियां जमीन पर चल पाती हैं। दोस्तों, जल में रहने वाले जीव जैसे कछुए, पानी के सांप, मगरमच्छ और डॉल्फिन, व्हेल आदि जीवों को एक निश्चित समय के दौरान जल से बाहर आना पड़ता है। अगर ये जीव ऐसा नहीं करते हैं तो, तो ये जल में डूबकर मर जाएंगे। विश्व के प्रत्येक जंगल में प्रति एकड़ औसतन पचास हजार मकड़ियाँ पाई जाती हैं। दोस्तों, सांप मांसाहारी होते हैं, जिसका अर्थ है कि वो केवल जानवरों को खाते हैं। अक्सर सांप भोजन के लिए कीड़े, पक्षी, मेढक और अन्य छोटे जीवों का शिकार करता है।
टर्टल मकड़ी भोजन के बिना।
दो साल से अधिक समय तक जिंदा रह सकती है। दोस्तों, कंगारू की सभी प्रजातियां अपने शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी पूंछ का उपयोग करती हैं। दोस्तों, हाथी के दांत का वजन नौ पाउंड के करीब होता है। मगरमच्छ के जबड़े की पकड़ से बचने के लिए अपने अंगूठे को उसके नेत्र गोलक में डाले। ऐसा करते मगरमच्छ आपको अपने जबड़े से आजाद कर देगा। दोस्तों, बिच्छू के ऊपर अगर आप शराब छिड़क देंगे तो यह पागल होकर खुद को ही मार लेगा। जानवर मनुष्यों की तुलना में तीस गुना अधिक मल उत्पादन करते हैं, जो हर साल 1.4 बिलियन टन के करीब होता है। साठ गायों का एक झुंड एक दिन से भी अधिक कम समय में एक टन दूध पैदा करने में सक्षम होते हैं। अफ्रीका में जहरीली तितली की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसके शरीर में केवल एक समय में छह बिल्लियों को मारने के लिए पर्याप्त जहर होता है। दोस्तों, जिराफ की जीभ इतनी लंबी होती है कि ये जीभ के द्वारा अपने कानों को साफ कर सकते हैं। दरियाई घोड़ा इंसानों की तुलना में तेजी से दौड़ सकते हैं और इनके पसीने का गुलाबी रंग होता है। एक कठफोड़वा प्रति सेकंड की दर से पेड़ में बीस बार अपनी चोंच मार सकता है। दोस्तों, एक विशालकाय चींटी की लंबाई साढ़े छः फुट होती है। इनमें से आधी इनकी लंबी पूंछ होती है। दोस्तों, कुत्तों को सिर्फ पंजे पे पसीना आता है, क्योंकि कुत्तों के सिर्फ पंजे के बीच में पसीने की ग्रंथियां होती हैं। किलर व्हेल के नाम से जानी जाने वाली मछली औसतन में व्हेल की प्रजाति से होकर डॉल्फिन की प्रजाति से संबंध रखती है। दोस्तों, छिपकली का दिल एक मिनट में एक हजार बार धड़कता है। दोस्तों, एक गिलहरी का जीवन काल लगभग नौ साल तक होता है। गिद्ध पक्षी सबसे ज्यादा ऊंचाई तक उड़ने वाला पक्षी है। ये बारह हजार किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है। बाज की चोंच की शक्ति बहुत ज्यादा होती है। इसकी चोंच एक बंदूक की गोली से भी दो गुना ताकतवर होती है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं मनुष्यों के लिए ज्ञात सबसे पुराना पक्षी जुरासिक काल के दौरान लगभग 1500 मिलियन वर्ष पहले रहता था। पक्षी का दिल आराम करते समय प्रति मिनट 400 बार धड़कता है और उड़ान भरते समय 1000 बार धड़कता है। दोस्तों, एक अनुमान के अनुसार सन 2000 में लगभग तिरसठ लाख घरों में 6 करोड़ पालतू पक्षी थे।
दोस्तों, एक माँ मुर्गी दिन में लगभग 50 बार अपने अंडों को हिलाती है ताकि उसकी जर्दी उसके सेल से न लग जाए। दोस्तों, तोते चॉकलेट को नहीं खा सकते क्योंकि यह इनके शरीर के लिए जहरीला होता है। दोस्तों, एक प्रकार का आहार जो पक्षी जंगल में खाता है सीधे पक्षी की चोंच के आहार से संबंधित होता है। लगभग 75 परसेंट जंगली पक्षी एक वर्ष से कम समय तक जीवित रह सकते हैं। पक्षी जितना बड़ा होगा उसके जीवित रहने की संभावना उतनी ही अधिक होती है। एक बतख ठंडे पानी में तैरते समय भी ठंड महसूस नहीं करती है क्योंकि उसके पैरों में रक्त और तंत्र वाटिकाएं ही नहीं होती। दोस्तों, एक पेलिकन की थैली जैसी चोंच एक समय में 2.5 गैलन तक पानी पकड़ सकती है। चोंच अपने भोजन को निगलने के लिए चोंच पानी को निचोड़ने के लिए सिकोड़ती है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट जरूर बताएं। अगर वीडियो को अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, अगले बेल आइकन जो प्रेस कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Take care.